ये आपका आज का संपादकीय पाठ है। देखिए, संपादकीय पाठ editorial आपको प्रीलिम्स में, मुख्य परीक्षा में, इंटरव्यू में हर जगह मदद पहुंचाते हैं। यहाँ से एक सामान्य जानकारी भी आप लोगों को मिलती है। किसी खास टॉपिक पर किसी खास व्यक्ति के अपने विचार होते हैं तो इन्हें आप लोग जरूर पढ़ा करिएगा। चीन से सावधान रहने में ही समझदारी है। अभी हाल ही में आप देखिए, गश्त को लेकर, पेट्रोलिंग को लेकर चाइना के साथ भारत का एक समझौता हुआ है। पेट्रोलिंग कहने का मतलब है कि सेना की आवाजाही को लेकर। देखिए, ये हमारा पड़ोसी चाइना है। लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, पांच राज्यों की सीमा लगती है। और लद्दाख में आपने देखा होगा कि भारत और चाइना के सैनिकों के बीच झड़प हुई थी 2020 में, तब से तनाव बना हुआ था। अरुणाचल प्रदेश को भी चाइना अपना हिस्सा बताता रहता है। तो उसी को लेकर ये बातें की जा रही हैं कि चाइना पर भरोसा नहीं किया जा सकता है कि कब बदल जाए, कब क्या करने लग जाए। तो लद्दाख में सीमा विवाद के कारण भारत और चीन के बीच पिछले चार साल से चल रहे सैन्य तनाव की समाप्ति हो रही है। सोमवार को भारतीय पक्ष और मंगलवार को चीनी पक्ष के बयानों से पता चलता है कि लद्दाख के देपसांग और डेमचौक की स्थिति को लेकर अनसुलझे विवाद पर भी भारत और चीन के बीच सहमति हो गई है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी संकेत दिया कि इन दोनों क्षेत्रों में भी दोनों पक्ष अपनी अपनी सेनाओं को अप्रैल 2020 से पहले की स्थिति पर ले जाने और चीन के नियंत्रण वाले विवादास्पद इलाके में भारतीय सेना की गश्त पर सहमत हो गए हैं। उन्होंने उन्होंने आशा व्यक्त की है कि आने वाले कुछ दिनों में इन क्षेत्रों से चीनी सेना की वापसी का काम पूरा हो जाएगा। असल में यह विवाद जून 2020 में गलबन में चीनी सैनिकों द्वारा आपसी सहमति के नियमों को तोड़कर निहत्थे भारतीय सैनिकों पर धोखेबाजी से किए गए हमले से शुरू हुआ था। अचानक हुए शर्मनाक चीनी हमले में भारत के 20 जवान शहीद हो गए थे, बलिदान हो गए थे। हालांकि भारतीय सेना की त्वरित एवं दमदार जवाबी कार्रवाई में इसकी इससे कहीं ज्यादा बड़ी संख्या में चीनी सैनिक भी मारे गए थे। लेकिन चीन की सेना और ना ही सरकार ने आज तक अपने मृतक सैनिकों की संख्या सार्वजनिक की है। गलवान में हिंसक झड़प के बाद दोनों देशों ने जितने बड़े पैमाने पर पूरे लद्दाख में सेनाओं और युद्ध सामग्री की तैनाती की, उसने किसी बड़े युद्ध की आशंका को बढ़ा दिया था। और युद्ध के इस खतरे को टालने के लिए पिछले चार वर्षों में दोनों पक्षों के वरिष्ठ सैन्य अधिकारियों, कूटनीतिकों और विदेश मंत्री तक के स्तर पर विचार विमर्श चल रहा था और कुछ क्षेत्रों में सहमति भी बन चुकी थी। लेकिन देपसांग और डेमचौक पर चीन के अड़ियल रवैये के कारण कोई ठोस हल नहीं निकल पा रहा था। यह सही है कि बीते दो दिन की घोषणा ने एशिया की दो बड़ी शक्तियों में बढ़ रहे तनाव और विवाद के ठंडा होने की उम्मीद बढ़ाई है। लेकिन आपसी संधियों और सहमतियों के प्रति चीन के पुराने इतिहास को देखते हुए भारत में विश्लेषकों का एक बड़ा वर्ग यह मान, मानता है कि चीन से बनी सहमति का स्वागत तो करना चाहिए, लेकिन सतर्कता में कोई ढील नहीं दी जाए। यह चेतावनी इसलिए भी अर्थवान है, चीन चीन सरकार कई बार कुछ तत्कालिक लक्ष्यों को पाने के लिए कुछ बड़े विवादों पर अपनी सहमति तो जता देती है, लेकिन उन लक्ष्यों के पूरा होते ही वह अपने पुराने ढर्रे पर उतर आती है।
सीमा पर निगरानी की लेकर निगरानी को लेकर सहमति बन बन जाने संबंधी घोषणा को शंका की दृष्टि से देखना का एक कारण यह भी कि इस सप्ताह चीन सरकार की नजर रूस में नजर रूस में हो रहे ब्रिक्स सम्मेलन की सफलता और उसमें भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग की सीधी बातचीत पर भी है। ब्रिक्स कहने का मतलब है कि आप देखिए इसकी स्थापना 16 जून 2009 में हुई थी और इसमें अब आप देखिए टोटल नौ सदस्य हैं। Brazil, Russia, India, China, South Africa, Iran, Egypt, Ethiopia, United अमीर अमीरात, यूनाइटेड अरब अमीरात। भारत चीन चीन के बीच बनी मौजूदा सहमति के कुछ ऐसे अर्थ भी हैं जो दोनों देशों के रिश्तों में कुछ नए समीकरण और नए नियमों को रेखांकित करते हैं। उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के बाद यह पहला मौका रहा जब चीन सरकार को नई दिल्ली में एक नई तरह की सरकार के साथ दो चार होना पड़ा। छह दशकों की इस अवधि के पहले पाँच दशकों में चीन को नई दिल्ली में दब्बू सरकार और कमजोर नेताओं पर बंदर घुड़कियाँ चलाने की आदत पड़ चुकी थी। कूटनीति की मेज पर अर्थहीन वार्ताओं में विरोधी को उलझाए रखने रखकर उसे थका देने और अपनी मर्जी के समझौता पर उससे अंगूठा लगाने लगाने पर मजबूर कर देने की उसकी पुरानी चाल को नई दिल्ली ने इस बार नाकाम कर दिया। बार बार भारतीय सीमाओं से छेड़छाड़ की अभ्यस्त हो चुकी बीजिंग की मौजूदा सरकार को यह देखकर बहुत सदमा लगा कि भारत सरकार और उसकी सेना उसकी बंदर घुड़कियों से डरने के बजाय छाती ठोकर उसकी हैकड़ी का जवाब दे रही है। 2017 में डोकलाम में भारतीय सेना ने चीन चीन की पीपुल पीपुल्स रिपब्लिक आर्मी को बहत्तर दिनों तक रोके रखने के बाद जिस तरह वापस लौटने पर मजबूर कर दिया था, वह राष्ट्रपति शी जिनपिंग और चीनी कम्युनिस्ट पार्टी और चीनी सेना के लिए किसी सदमे से कम नहीं था। गलबन के जवाबी हमले और उसके बाद जिस तरह भारत को स्पेशल फ्रंटियर फोर्स ने चीनी सेना पर सेना पर आप देखिए पूरी आक्रामकता के साथ कैलाश चोटियों पर तोपें तान दी और चीनी कमांडरों को वार्ता की मेज पर आने को मजबूर कर दिया, वह बीजिंग के आकाओं के लिए एक नए भारत से परिचय था। और आज के भारत ने यह भी दिखाया कि वह चीन को द्विपक्षीय समझौते से मुकरने की सुविधा देने के लिए तैयार नहीं है। चूँकि चीन इसमें माहिर है, इसलिए वह भरोसेमंद नहीं है। बीते चार साल के टकराव के दौरान भारत सरकार ने चीन को यह भी समझा दिया कि जब तक चीन लद्दाख में अपना आक्रामक रवैया नहीं छोड़ता, तब तक आप देखिए उसके साथ बाकी क्षेत्रों में सामान्य रिश्ते नहीं बनाए जा सकते। भारत को यह ध्यान में रखना चाहिए कि चार सर्दियों सर्दी, सर्दियों के भारी तकलीफदेह अनुभव के बाद चीन तक चीन अब हिमालयी क्षेत्र में और विशेष रूप से लद्दाख में अपनी रणनीति बदल रहा है। नई रणनीति के तहत चीन यहाँ अपनी गतिविधियाँ थल सेना के बजाय वायुसेना केंद्रित करने में व्यस्त है। पिछले चार साल में उसने तिब्बत और शिनजियांग में नए हवाई अड्डे और मिसाइलें तैनात कर ली हैं और ठंडे मैदान में अपनी चीनी सैनिकों की बुरी हालत देखने के बाद अब चीन इस सीमा के लिए तिब्बती सैनिकों को भी अपनी सेना में शामिल कर रहा है। इसमें दो राय नहीं है कि भारत और चीन के बीच नई सहमति का स्वागत किया जाना चाहिए, लेकिन इसका यह अर्थ भी नहीं कि, कि चीन की चालों के प्रति आँखें बंद करके अपनी सतर्कता को कम कर दिया जाए। लेखक वरिष्ठ पत्रकार centre for Himalayan Asia studies and engagement के चेयरमैन हैं। इनका नाम है विजय क्रांति। इनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है।
देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देखिए हमारा प्यारा भारत है, ये चाइना है, ये रूस आप लोगों को देखने को मिल रहा है। रूस यूक्रेन में युद्ध चल रहा है। यहाँ आपको इजराइल देखने को मिल जाएगा। ये भूमध्य सागर है, ये लाल सागर है, अरब सागर, बंगाल की खाड़ी, लक्षद्वीप सागर, ये हिंद महासागर आपको दिखाई दे रहा है। आप लोग क्या सोचते हैं, अपनी राय आप लोग जरूर बताया करिएगा। भरोसे के लायक नहीं अमेरिका। इस समय आप देख रहे हैं कि कनाडा से हमारे बहुत ही बुरे दौर के रिश्ते जा चुके हैं और अमेरिका भी उसमें शामिल हो रहा है। भारत में वांछित और अमेरिका के साथ कनाडा की नागरिकता लिए खालिस्तानी आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू की हत्या की कथित साजिश में अमेरिका के अमेरिका ने रॉ के पूर्व अधिकारी विकास यादव को आरोपित किया है। क्या अब वह विकास यादव के प्रत्यर्पण की मांग करेगा? यदि वह ऐसा करता है तो भारत को मुंबई हमले की साजिश रचने वाले लश्कर तोयबा और साथ ही America agency drugs enforcement administration के गुर्गे डेविड कोलमैन हेडली के और दाऊद गिलानी को फ्रांस फांसी की सजा से बचाने वाले अमेरिकी अधिकारियों के प्रत्यर्पण की मांग करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि मुंबई हमले के पहले अमेरिकी एजेंसियों को पता था कि गिलानी भारत जाकर कोई गुल खिलाने की तैयारी में है। उन्होंने उसे ना तो रोका टोका और ना ही भारत को उसके बारे में जानकारी दी और इसके नतीजे में ही मुंबई में भीषण आतंकी हमला हुआ। गिलानी नहीं होता तो पाकिस्तानी आतंकी मुंबई में इतनी आसानी से घुसकर इतना कहर नहीं ढा पाते। अमेरिका ने उसे इसलिए गिरफ्तार किया क्योंकि वह डेनमार्क में आतंकी हमले की साजिश रच रहा था। अमेरिका ने उसे केवल भारत को सौंपने से इनकार ही नहीं किया, बल्कि उससे यह एक समझौता प्ले वार्निंग किया ताकि उसे फांसी की सजा न मिले। इस नापाक समझौते पर गिलानी को सजा सुनाने वाले अमेरिकी जज तक ने आपत्ति जताई थी। और अमेरिकी मां और पाकिस्तानी पिता की संतान दाऊद गिलानी यदि डेविड कोलमैन हेडली बनकर इसी नाम से पासपोर्ट हासिल कर सका तो अमेरिकी एजेंसियों की मेहरबानी से गिलानी का भंडा न फूटने पाए। इसके लिए अमेरिका ने भारतीय अधिकारियों से उससे सीमित पूछताछ ही करनी दी। अमेरिका गिलानी के साथ तहब्बुर हुसैन राणा को भारत को भी भारत को सौंपने से इनकार कर रहा है, जबकि वहां एक अदालत यह कह चुकी है कि ऐसा किया जा सकता है। पाकिस्तानी मूल का तहब्बुर कनाडा का नागरिक है। उसने मुंबई हमले की साजिश रचने में गिलानी की मदद की थी। साफ है कि अमेरिका मुंबई हमले के गुनहगारों को बचाने के साथ अपने पाप भी छिपा रहा है। अमेरिका ऐसा इसलिए कर रहा है क्योंकि वह भारत का सच्चा दोस्त नहीं है। और ये कहते हैं कि अमेरिका बड़ा मतलबी दोस्त है। आज आप देखते हैं कि चाइना से आगे, चाइना को आगे बढ़ने से रोकना है, इसलिए वो भारत की तरफ झुकाव रख रहा है। एक समय आप देखते हैं कि चाइना और पाकिस्तान की तरफ झुकाव हुआ करता था, किसका? अमेरिका का। वह पन्नू जैसे खालिस्तानियों को संरक्षण देने का काम इसलिए कर रहा है ताकि जब जब तक भारत के कान उमेट सके। उसका खुलकर साथ कनाडा भी दे रहा है। माना जाता है कि कनाडा को पंजाब से भागे आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में भारत की कथित लिप्तता की खुफिया जानकारी अमेरिका ने ही उपलब्ध कराई।
और इस जानकारी को खालिस्तानियों की गोद में बैठे कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने पुख्ता आरोप की शक्ल देकर भारत पर मर दिया। शायद उन्हें किसी ने समझा दिया कि कनाडा के सारे सिख खालिस्तानी समर्थक हैं, यदि वह खालिस्तानियों की भाषा बोलेंगे तो कनाडाई सिखों के सभी वोट उन्हें मिल जाएंगे। यहाँ भी ज़्यादा राजनीति होती है। उनका यह मुगालता शायद अगले साल चुनाव में दूर हो जाएगा, लेकिन तब तक भारत को कनाडा से ज़्यादा अमेरिका से सावधान रहना चाहिए, क्योंकि वह पन्नू के को भारत के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। अमेरिका की सह पर ही पन्नू भारत को खुली धमकियां देता है। वह कभी भारत में हमास की तरह हमले की धमकी देता है, कभी हम कहता है कि भारत के टुकड़े टुकड़े करके रहूंगा, कभी यह कहते हुए धमकाता है कि अमुक तिथियों को सिख पंथ के लोग एयर इंडिया से यात्रा ना करें क्योंकि उनकी जान को खतरा हो सकता है। वह यही कहना कहना चाह रहा है कि एयर इंडिया के विमान उसी तरह उड़ाए जा सकते हैं जैसे कनाडा के खालिस्तानी आतंकियों ने उन्नीस सौ पचासी में भारतीय विमान को उड़ाया था, जिसमें तीन सौ उनतीस लोग मारे गए थे। इनमें अधिकांश भारतीय मूल के कनाडाई या भारतीय थे। पन्नू की हैसियत शेख चिल्ली की सी है, लेकिन अमेरिका उसी को भारत के खिलाफ मोहरा बनाए हुए है और उसके खिलाफ कार्रवाई करने के भारत के आग्रह पर अमेरिका का कुतर्क होता है कि हमारे यहाँ तो अभिव्यक्ति की आज़ादी है। यह कुतर्क देकर वह भारत की आंख में किस तरह धूल झोंक रहा है, इसे रिद्धि पटेल के प्रसंग से समझ सकते हैं। इसी अप्रैल जब इजराइल गाज, इजराइल गाजा में बमबारी कर रहा था, तब इजरायली कार्रवाई रोकने के लिए अमेरिका के कई शहरों में प्रदर्शन हो रहे थे। ऐसे में एक प्रदर्शन में रिद्धि पटेल बढ़ चढ़कर भाग ले रही थी। वह इससे कुपित थी कि कैलिफोर्निया की बेकर्सफील्ड सिटी काउंसिल गाजा में युद्ध विराम का प्रस्ताव पारित क्यों नहीं कर रही है। इसी को लेकर सिटी काउंसिल की ओर से बुलाई गई बैठक में उसने काउंसिल के प्रतिनिधियों को खूब खरी खोटी सुनाई और तैस में आकर यह भी कह गई कि हम तुम्हें तुम्हारे घर पर ही देख लेंगे और मार देंगे। और उसके इस भाषण के साथ अदालत में जार जार रोते हुए भी उसका वीडियो वायरल हुआ, क्योंकि उसे गिरफ्तार कर लिया गया था। और आप देखते हैं कि उस पर आतंक आतंकित करने के इरादे से धमकी देने और अधिकारियों को निशाना बनाने समेत एक दर्जन से अधिक मामले दर्ज किए गए। उसे तत्काल प्रभाव से नौकरी से निकाल दिया गया, पासपोर्ट जब्त कर लिया गया, उसे जीपीएस निगरानी में रखने को बाध्य किया गया। लगभग उसने यह समझ लिया था कि वह भारत में है और किसी को कुछ भी कह सकती है। उसके खिलाफ अदालती कार्रवाई जारी है। आखिर अमेरिका ने अभिव्यक्ति की जैसी आज़ादी पन्नू को दे रखी, वैसे रिद्धि पटेल को क्यों नहीं दी है? क्या इसलिए कि वह भारत के लोगों के बजाय अमेरिकी नागरिकों को धमका रही थी? रिद्धि पटेल का मामला अमेरिका के दोगलेपन और उसकी बुरी नीयत के साथ उसका चालबाजी की पोल ही खोलता है। लेखक dainik jagran में एसोसिएट एडिटर हैं राजीव सचान, इनके द्वारा लिखा गया है। आप देखते हैं ईरान का क्या हाल किया और आप देखें अफगानिस्तान का क्या हाल किया। अब देख लीजिए हमारा पड़ोसी जो बांग्लादेश है उसका हाल क्या किया, इसमें भी कहा जा रहा है अमेरिका ही शामिल है।
तो अमेरिका बड़ा मतलबी है। ये ऊर्जा ऊर्जा, वाणी और शब्द, काफी अकेला हूं या अकेला ही काफी हूं, ये शब्द वही है और केवल क्रम बदला है, किंतु भावार्थ तो बिल्कुल बदल गया। यही अंतर है कि नकारात्मक और सकारात्मक सोच एवं वाणी का। वाणी और शब्द दो ऐसे माध्यम हैं जिन जिनके प्रयोग से हम बहुत कुछ कमा भी सकते हैं और गवा भी सकते हैं। अनुभूति की अभिव्यक्ति वाणी के द्वारा होती है और वाणी हमारी अनमोल संपत्ति, अनुपम निधि है। यदि हमारे पास वाणी की शक्ति ना होती तो हम अपने विचारों को मूर्त रूप नहीं दे सकते थे और ना ही साहित्य, संस्कृति, धर्मशास्त्र, दर्शन, कला एवं विज्ञान आदि की निर्मित संभव होती। और हमारी संस्कृति में इसलिए वाणी को सरस्वती कहा गया। उत्तम वाणी में चिंतन की गहनता, विचारों की निर्मलता और भाव की भव्यता और प्रेरणा की पवित्रता रहती है। अपने इन गुणों से परिपूर्ण वाणी ही श्रोताओं के हृदय को स्पर्श करती हुई उन्हें प्रेरित करती है। और शब्द हमें बहुत प्रभावित करते हैं। शब्द की डोर के सहारे ही मन दौड़ता है और भूत से लेकर भविष्य तक छलांग लगाता रहता है। शब्द का आशय पाकर कल्पना, चिंतन एवं विकल्प उभरता है। शिक्षा एवं लोक के व्यवहार चलते हैं और एक बोल से बड़े बड़े युद्ध हो जाते हैं तो एक वचन से बड़ी बड़ी विपत्तियां भी टल जाती हैं। अतएव वचन को जौहरी की तरह परख एवं समझकर बोलना चाहिए, क्योंकि आग का जला हुआ तो समय पाकर अच्छा हो जाता है, किंतु वचन का घाव सदैव हरा बना रहता है। शेषकर यदि श्रेयस्कर यही है कि अपशब्द भूल कर भी ना कहें। एक बार का बोला गया कटु वचन अनेक बार के मृदु वचनों को का संहार कर देता है और लोग शंका एवं अविश्वास की दृष्टि से देखने लगते हैं। धर्म का निवास भी हृदय से निकली मधुर वाणी ममतामयी स्निग्ध दृष्टि में होता है। नम्रता और प्रिय संभाषण ही हमारे दुर्लभ आभूषण है। मृदु वचनों से उत्पन्न हमारी कीर्ति ज्योत्सना की भांति आनंद को बढ़ाने वाली होती है। अच्छा कॉलम लिखा जाता है, देख लिया करिएगा, पढ़ लिया करिएगा। ये आप देखेंगे जेपीसी की बैठक में अनर्थ, जो देखिए जो आप देखते हैं कि वो वक्फ विधेयक है ना जेपीसी के पास विचार के लिए, तो उसी की बात हो रही है। जेपीसी का गठन क्या किस लिए होता है? देखिए, संयुक्त संसदीय समिति की बात कर रहा हूं। संसदीय निगरानी अधिक प्रभावी कुशलतापूर्वक हो, इसके लिए संसद को एक ऐसी एजेंसी की जरूरत होती है जिस पर संपूर्ण सदन का विश्वास हो। अब आप कहोगे कि जेपीसी का गठन की बात कर लेते हैं कि गठन कैसे होता है, जेपीसी है क्या? तो जेपीसी यानी संयुक्त संसदीय समिति एक तरह तदर्थ यानी अस्थायी आप देखते हैं कि समिति है और जिसका गठन संसद द्वारा विशेष मुद्दे या फिर आप देखिए रिपोर्ट की जांच के लिए किया जाता है। और आप देखिए जेपीसी का गठन अनेक दलों के सदस्यों को मिलाकर किया जाता है। इस वजह से यह एक दलगत संरचना है जो संसद में दलों की ताकत के जरिए निर्धारित होती है। ये कई बार गठित हो चुकी। बोफोर्स तोप खरीद मामला उन्नीस सौ सतासी में, बैंकिंग लेन देन में अनियमितता उन्नीस सौ बानवे, स्टॉक मार्केट घोटाला 2001, सॉफ्ट ड्रिंक्स और अन्य पेय पदार्थों में कीटनाशक का मामला 2003, टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला 2011, वीआईपी चौपर वीवीआईपी चौपर घोटाला 2013 में भी इसका गठन हो चुका था।
इससे अधिक शर्मनाक और कुछ नहीं है कि वक्फ विधेयक पर विचार कर रही संयुक्त संसदीय समिति यानी जेपीसी की बैठक में तृणमूल कांग्रेस सांसद कल्याण बनर्जी ने न केवल आपा खो बैठे, बल्कि उन्होंने कांच की बोतल तोड़कर उसे समिति के अध्यक्ष जगदम्बिका पाल की ओर फेंका। चूँकि कल्याण बनर्जी कुछ ज्यादा ही आवेश में थे, इसलिए वह खुद को चोटिल कर बैठे। इसके लिए वह सहानुभूति के पात्र नहीं हो सकते। इस पर आश्चर्य नहीं है कि उनके अराजक आचरण के लिए उन्हें एक दिन के लिए निलंबित कर दिया गया। लेकिन क्या लेकिन क्या यह पर्याप्त है? कल्पना करें कि तब क्या होता जब उनकी ओर से फेंकी गई कांच की टूटी बोतल किसी को लग जाती। यदि उनकी नाराजगी भाजपा सांसद अभिजीत गंगोपाध्याय से थी तो उन्होंने समिति के अध्यक्ष को निशाना निशाने पर क्यों लिया? कल्याण बनर्जी अपने तीखे तेवरों के लिए जाने जाते हैं, लेकिन ऐसे तेवर वाले किसी भी सांसद से वैसे आचरण की अपेक्षा नहीं की जाती है जिसे उन्होंने किया। यह ध्यान रहे कि वह अपने अमर्यादित आचरण के लिए एक बार राज्यसभा से भी निलंबित किए जा चुके हैं। वह राज्यसभा के सभापति की नकल कर उसका उनका उपहास उड़ा रहे थे। लगता है कि अब संसद की समितियां भी उस रोग से ग्रस्त हो गईं जो लोकसभा और राज्यसभा में देखने को मिलता है और जिसके नतीजे में संसद में अब किसी विषय पर मुश्किल से ही कोई सार्थक चर्चा हो पाती है। इसका एक बड़ा कारण दलगत राजनीतिक स्वार्थ भी है। जब अपेक्षा यह है कि संसद में पक्ष विपक्ष के सदस्य दलगत हितों से ऊपर उठें, यह तब यह देखना दयनीय है कि संसद की समितियों में भी ऐसा नहीं हो पा रहा है। यह और कुछ नहीं, संसदीय व्यवहार का क्षरण ही है। जेपीसी बैठक में जो कुछ हुआ है वह सहमति की राजनीति पर गंभीर चोट करने वाला है। ऐसा नहीं होना चाहिए और इसमें संदेह नहीं कि वक्फ अधिनियम में संशोधन बहस का विषय है, लेकिन बहस का मतलब उग्र व्यवहार नहीं हो सकता। आखिर संसद या फिर उसकी समितियों में सदस्य अपनी बात तर्कसंगत तरीके से क्यों नहीं रख सकते हैं? आमतौर पर कोई तब बौखलाहट का परिचय देता है जब वह अपनी बात तार्किक ढंग से कहने में सक्षम नहीं होता है या फिर विपरीत विचार को सुनने के लिए तैयार नहीं होता है। या ठीक है कि विपक्ष वक्फ अधिनियम में किसी भी तरह के बदलाव का विरोधी है, लेकिन आखिर उसे यह क्यों नहीं सहन हो पा रहा है कि सत्ता पक्ष इस अधिनियम में बदलाव आवश्यक समझ रहा है? प्रश्न यह भी है कि क्या सरकार को किसी नियम अधिनियम में संशोधन परिवर्तन इसलिए नहीं करना चाहिए कि विपक्ष को यह पसंद नहीं है? और किसी विषय पर विपक्ष के विचार सत्ता पक्ष से अलग हो सकते हैं, लेकिन इसके आधार पर वह सरकार से शासन चलाने का अधिकार नहीं छीन सकता है। बेहतरी की आस तो बिहार में पुलिस तंत्र को मजबूत करने के चल रहे प्रयासों में एक और कड़ी जुड़ी गई है। सोमवार को बारह सौ उनतालीस नवनियुक्त पुलिस अफसर निरीक्षकों को समारोह पूर्वक नियुक्ति प्रमाण पत्र प्रदान किए गए। जाहिर है कि पुलिसकर्मियों की संख्या बल में वृद्धि से पुलिस की ताकत बढ़ेगी, अपराध के विरुद्ध चल रही कार्रवाई को बल मिलेगा। इसके लिए जरूरी है कि नवनियुक्त पुलिस और अफसर निरीक्षकों को उनकी शपथ याद रहे और उनका जज्बा बरकरार रहे। यह विभागीय आला अधिकारियों पर भी निर्भर करेगा कि वे भविष्य का पुलिस तंत्र किस प्रकार गढ़ना चाहेंगे चाहते हैं और इन्हीं में कई अपने कर्तव्यों से उच्च पद और प्रतिष्ठा को प्राप्त करेंगे। समाज उन पर गर्व करेगा और बशर्ते उन्हें इस मुकाम तक पहुंचने का संबल मिले, प्रोत्साहन मिले। प्रमाण पत्र वितरण के अवसर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पुलिस अधिकारियों को कहा कि चुनाव के पूर्व शेष बची बहालियों को शीघ्र पूरा करें।
और आप देखते हैं कि निश्चित रूप से इस पर तेजी से काम होना चाहिए। अपराध पर नियंत्रण के लिए जरूरी है कि पुलिस बल की पर्याप्त की पर्याप्त संख्या बनी रहे। इसके अभाव में पुलिस कर्मियों कई परेशानियों से घिरे रहते हैं। संख्या बल कम रहने से उनका दैनिक जीवन अति व्यस्तता से प्रभावित होता है। स्वास्थ्य भी एक महत्वपूर्ण पहलू है। बीमार और कमजोर तंत्र से बेहतरी की उम्मीद नहीं की जा सकती है। फिलहाल राज्य सरकार के स्तर पर कई अभियान चल रहे हैं। इनमें आप देखते हैं कि पूर्ण शराबबंदी महत्वपूर्ण है। इस अभियान में पुलिस की भूमिका महत्वपूर्ण है। पुलिस तंत्र के सख्त होने से कई प्रकार के अपराध तो स्वतः ही कम हो जाते हैं। इसलिए जरूरी है कि कानून का पालन कराने के लिए पर्याप्त संख्या में पुलिस बल हो। भ्रष्टाचार और अपराध के प्रति जीरो टॉलरेंस की नीति नीतीश सरकार की विशेषता रही है। इस नीति को सुदृढ़ बनाने के लिए पुलिस तंत्र का सख्त और संसाधन संपन्न होना जरूरी है। बिहार देखना हो बिहार देख लीजिए। बिहार तो हमेशा चर्चा में बना रहता है किसी न किसी कारण से। पटना इसकी राजधानी है, देख लीजिए। और देखिए इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है, राज्यों में उत्तर प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल से लगती है। नीतीश कुमार यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, राजेंद्र आर्लेकर यहाँ के राज्यपाल हैं। विधानसभा में 243 सीटें हैं, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में 40 सीटें हैं। चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। हाइड्रोजन ट्रेन ट्रेन से उम्मीद, और हाइड्रोजन कहते हैं कि पर्यावरण के लिए भी ठीक स्थिति में है, प्रदूषण कम फैलाता है। हाइड्रोजन फॉर हेरिटेज परियोजना के तहत 80 करोड़ रुपए की लागत से विकसित की जा रही देश की पहली हाइड्रोजन ट्रेन इस वर्ष के अंत तक हरियाणा के जिंद और सोनीपत के सोनीपत के बीच परिचालित हो सकती है। यह पहल भारतीय रेलवे के लिए एक नई क्रांति का संकेत है, जो रेल परिवहन के क्षेत्र में हाइड्रोजन ईंधन को एक स्वच्छ ईंधन स्रोत के रूप में अपनाने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम है। यह रेलवे के लिए तकनीकी नवाचार और सतत विकास की दिशा में प्रेरणादायक बन सकता है। ईंधन के लिए परंपरागत रूप से क्रमशः कोयला, डीजल और बिजली पर निर्भर भारतीय रेल के परिचालन में अब हाइड्रोजन के उपयोग से एक नया अध्याय जुड़ जाएगा। हालांकि हाइड्रोजन से ट्रेन परिचालन का इतिहास बहुत पुराना नहीं है। 2018 में जर्मनी में दुनिया की पहली वाणिज्यिक हाइड्रोजन संचालित ट्रेनों का संचालन शुरू हुआ था। ऐसे में भारत भी हाइड्रोजन आधारित रेल परियोजना में अपनी उपस्थिति दर्ज कराकर इस क्षेत्र में अग्रणी बनने की ओर अग्रसर है। हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन एक स्थायी और स्वच्छ ऊर्जा विकल्प प्रदान कर सकती है। हाइड्रोजन ब्रह्मांड में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है। इसे ईंधन के रूप में इस्तेमाल करने से परिवहन लागत कम होने के साथ देश को हरित भविष्य की ओर लाया जा सकता है। Centre for study of science technology and policy द्वारा किए गए एक अध्ययन में कालका शिमला रेल मार्ग पर विभिन्न प्रकार की ट्रेनों के वार्षिक ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन विश्लेषण किया गया। इसमें पाया गया कि डीजल से ट्रेन डीजल ट्रेन से प्रतिवर्ष आठ सौ निन्यानवे टन, विद्युत विद्युतीय ट्रेन से सात सौ उन्नीस टन, बैटरी ट्रेन से 725 टन, जबकि हाइड्रोजन ट्रेन से केवल छह दशमलव पाँच टन, ये जरूर आंकड़े याद रखिएगा, छह दशमलव पाँच टन कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होता है।
और यह हाइड्रोजन ट्रेन की स्वच्छता और पर्यावरण के प्रति इसकी भूमिका को स्पष्ट रूप से दर्शाता है। हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेनें न केवल पर्यावरण के लिए हितकारी है, बल्कि आर्थिक दृष्टिकोण से भी लाभकारी है। एक अध्ययन के अनुसार मौजूदा डीजल ट्रेनों की तुलना में हाइड्रोजन चालित ट्रेन जीवन काल में 18 से 33 करोड़ रुपए तक की लागत बचत प्रदान करती है। इसके अलावा हाइड्रोजन प्रति वर्ष ट्रेनें प्रति वर्ष आठ सौ आठ सौ बानवे टन से अधिक कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्सर्जन में कमी लाती है, जो जलवायु परिवर्तन के खतरे को कम करने में महत्वपूर्ण योगदान देता है। हाइड्रोजन का उपयोग भारतीय रेलवे के लिए स्वच्छ स्वच्छ, सस्ता और पर्यावरणीय रूप से लाभकारी समाधान साबित हो सकता है। यह न केवल गैर विद्युतीकृत मार्गों पर डीजल ट्रेनों का एक बेहतर विकल्प हो सकता है, बल्कि दुर्गम क्षेत्रों में जहां विद्युतीकरण संभव नहीं है, वहां भी एक सशक्त विकल्प के रूप में उभर सकता है। ये आप देख लीजिए, ये टिप्पणियां रहती हैं, इन्हें भी आप लोग पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। ये आप देखिए, सही नहीं बैंकों को विदेशियों को बेचना, ये आर्टिकल भी बड़े अच्छे लिखे जाते हैं। इस तरह के आर्टिकल मिला करें तो पढ़ा करिएगा। वर्ष 2020 के मार्च में भारत का एक महत्वपूर्ण निजी बैंक यस बैंक के निजी प्रबंधन की गलतियां भ्रष्टाचार सहित के कारण लगभग दिवालिया हो गया था। लोगों का विश्वास खोने के बाद बैंकों, बैंक से जमाकर्ताओं ने अपनी राशि वापस लेना शुरू कर दिया और जिसके चलते बैंक को अपने लेन देन को रोकना पड़ा। ऐसे में भारतीय स्टेट बैंक एक सरकारी बैंक ने उनचास प्रतिशत शेयर खरीदकर उसे अपने हाथ में लिया और जिससे यस बैंक में जमाकर्ताओं का विश्वास पुनः जम गया। उसके बाद यह बैंक पुनः उठ खड़ा हुआ और अपनी सामान्य बैंकिंग गतिविधियों में संलग्न हो गया। बाद में आप देखते हैं यस बैंक ने नए शेयर जारी कर और पूंजी जुटाई और भारतीय स्टेट बैंक की हिस्सेदारी चौबीस प्रतिशत तक आ गई। स्टेट बैंक के स्टेट बैंक के अलावा ग्यारह अन्य ऋणदाता संस्थाएं हैं जिनके पास यस बैंक के लगभग नौ दशमलव चौहत्तर प्रतिशत शेयर हैं। यस बैंक के सोलह दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत शेयर अन्य दो निजी इक्विटी फंडों के पास हैं। समाचार पत्रों की हालिया रिपोर्टों के अनुसार जापान की Mitsubishi U F F J financial group नामक कंपनी को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के यस बैंक में शेयरों को बेचने की बात आगे बढ़ गई है। प्रस्तावित विदेशी निवेशक यस बैंक के इक्यावन प्रतिशत शेयर कब्जाना चाहते हैं ताकि उसके पास निर्णय का अधिकार आ जाए। इसके लिए हालांकि वे पहले तो भारतीय रिजर्व बैंक की इस नियम अनुसार शर्त को मानने के लिए तैयार नहीं थे कि उन्हें अगले पंद्रह वर्षों में अपनी प्रमोटर शेयर होल्डिंग को छब्बीस प्रतिशत तक लाना होगा, लेकिन अब वे इसे भी मान गए हैं। आरबीआई की बात करें तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात हो रही है। एक अप्रैल 1935 में स्थापना हुई थी। मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। केंद्रीय बैंक है, हमारी बैंकों का बैंक भी कहते हैं। याद रहे कि इस बैंक को उबारने में भारतीय स्टेट बैंक ने 7,520 करोड़ रुपए का पुनः पूंजीकरण किया था, लेकिन बैंक के पुनरुद्धार के बाद भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा लगाई गई पूंजी बढ़कर अब 18,000 करोड़, आप देखते हैं कि कितना अठारह हजार करोड़ करोड़ रुपए पहुंच चुकी है। भारतीय रिजर्व बैंक के हस्तक्षेप के बाद न केवल जमाकर्ताओं का पैसा डूबने से बच गया, बल्कि बैंकिंग व्यवस्था में लोगों का विश्वास पुनः स्थापित हुआ। और इस प्रक्रिया में भारतीय स्टेट बैंक को भी दस हजार करोड़ रुपए से अधिक का पूंजीगत लाभ भी हुआ। ऐसे में इस बात पर विचार करना जरूरी है कि क्या यस बैंक के आप देखेंगे इक्यावन प्रतिशत शेयरों को विदेश शेयर को विदेशी हाथों में सौंप कर, यानी यस बैंक जैसे महत्वपूर्ण बैंक को विदेशी हाथों में सौंपना उचित होगा। और एलपीजी एलपीजी नीतियों के अंतर्गत कई सरकारी उद्यमों का निजीकरण किया गया है। बैंकिंग क्षेत्र में चूंकि पहले से ही निजी भारतीय और विदेशी बैंक कार्यरत थे, वे बदस्तूर चलते रहे। और इसके साथ ही साथ कुछ सार्वजनिक क्षेत्र में कुछ के कुछ बैंक, कुछ गैर वित्तीय संस्थानों को बैंकों में आप देखिए बदला गया और कुछ नए बैंकों को निजी क्षेत्र में काम करने के लाइसेंस प्रदान किए गए। लेकिन इस दौरान भी बैंकों के सार्वजनिक क्षेत्रों के निजीकरण से सरकार बचती रही है। बीते सालों आप देखते हैं कि अमेरिका ने ही हजारों बैंक दिवालिया हुए अमेरिका में, जिसके चलते जमाकर्ताओं को उनकी गा, उनकी गाढ़े पसीने की कमाई से हाथ धोना पड़ा। यूरोप में भी ऐसा हुआ। भारत एक ऐसा देश है जहां आज़ादी के बाद और खासतौर पर उन्नीस सौ उनहत्तर के बड़े बैंकों के राष्ट्रीयकरण के बाद निजी बैंकों के दिवालिया होने की खबरें अपवाद हैं। सार्वजनिक बैंक में जमाकर्ताओं की राशि डूबना तो संभव है संभव है ही नहीं, क्योंकि इस राशि को सरकार की संप्रभु गारंटी होती है। भारतीय रिजर्व बैंक के सख्त नियम नियमन के कारण निजी बैंकों में लोगों की धनराशि काफ़ी हद तक सुरक्षित है और जब कभी कुप्रबंधन के कारण उनके दिवालिया होने की संभावना भी बनती है तो सरकारी हस्तक्षेप से उसे दुरुस्त कर दिया जाता है। पिछले दिनों यस बैंक का पुनरुद्धार उसका उसका जीता जागता एक उदाहरण है। बैंकों का निजीकरण उन्हें विदेशी हाथों में सौंप कर ही क्यों? हाल ही में आप देखिए कुछ चुनिंदा सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का एकीकरण कर सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की संख्या कुछ कम किया गया और साथ ही साथ समय समय पर सरकार सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के निजीकरण निजीकरण की बात को दोहराती भी रही है, लेकिन अभी तक किसी सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक का निजीकरण नहीं किया गया। आज जब देश में इस विषय पर नीतिगत चर्चा के बिना एक महत्वपूर्ण बैंक जो भारतीय स्टेट बैंक द्वारा अधिग्रहित कर डूबने से बचाया गया था, उसे विदेशी हाथों में सौंपने यस बैंक के ग्राहकों, देश के वित्तीय क्षेत्र की स्थिरता और विकास के लिए उपयुक्त होगा। क्या यस बैंक को विदेशी हाथों में सौंपना एकमात्र विकल्प है या उसके अलावा भी विकल्प है? यदि विकल्प है तो उन पर गंभीरता से विचार हुआ है या नहीं? रणनीतिक रणनीतिक विनिवेश, तो जब सरकार रणनीतिक निवेशकों की तलाश में विनिवेश के साथ आगे बढ़ रही थी तो कुछ हलकों में हलकों से एक समझदारी भरा विचार आया कि क्या हम इक्विटी रूट के जरिए विनिवेश नहीं कर सकते। और तब से सरकार विभिन्न वाणिज्यिक उपक्रमों में सरकार द्वारा रखे गए शेयरों को बाजार में बेचकर इक्विटी रूट के जरिए विनिवेश कर रही है। और इस प्रक्रिया में सरकार विभिन्न वाणिज्यिक उपक्रमों में अपनी इक्विटी को कम करने के उद्देश्य को प्राप्त कर रही सकती है और अपने विकास संबंधी व्यय को निधि देने के लिए एक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण राशि भी जुटा सकती है। वर्तमान मामले में जब एसबीआई यस बैंक में अपने निवेश की वसूली करने के लिए इच्छुक हो सकता है, शेयर बाजार में बैंक में एसबीआई की शेयरधारिता को विनिवेश करके भी यही रास्ता अपनाया जा सकता है। इस प्रक्रिया में भारतीय स्टेट बैंक को उतनी ही राशि मिलेगी जितनी उसे किसी विदेशी फर्म को अपनी हिस्सेदारी बेचकर मिलने की उम्मीद है। यदि बाजार में आप देखते हैं, यदि बाजार में बेचे जाने वाले शेयर आम जनता के पास हैं तो विविध शेयरधारिता यह सुनिश्चित करेगी कि बैंक के कामकाज में किसी विदेशी खिलाड़ी का दबदबा नहीं रहेगा। जब से एसबीआई ने यस बैंक को बचाया तब से लोगों का यस बैंक पर भरोसा कई गुना बढ़ गया है, क्योंकि वे यस बैंक के में अपनी जमा राशि को एसबीआई में जमा राशि के बराबर मानते हैं, जिस पर वास्तव में संप्रभु गारंटी है। इस पूरे प्रकरण का सबसे चिंताजनक हिस्सा यह है कि एसबीआई सहित विभिन्न निवेशकों द्वारा यस बैंक में हिस्सेदारी बिक्री के संबंध में बंद दरवाजे की बैठकों में क्या हो रहा है, इसके बारे में जमाकर्ताओं को पूरी तरह से अंधेरे में ये आप देखते हैं कि रखा गया। निष्पक्षता से जमाकर्ताओं को बताया जाना चाहिए कि वे अब एसबीआई की संरक्षण और इसलिए संप्रभु संरक्षण का आनंद नहीं ले पाएंगे। तीसरा दार्शनिक मुद्दा यह है कि क्या हमें बैंकिंग प्रणाली में लोगों के विश्वास को तोड़ना चाहिए। यदि यस बैंक में नियंत्रण हिस्सेदारी विदेशियों को बेचने का प्रस्ताव प्रस्तावित सौदा हो जाता है तो इससे बैंकों के निवेश और उन्हें विदेशियों को बेचने का एक बड़ा मामला खुल सकता है। यह ध्यान देने योग्य है कि वर्तमान परिदृश्य में हमारे पास ऐसे बहुत से भारतीय खिलाड़ी नहीं हैं जो भारतीय बैंकों में हिस्सेदारी खरीद सकें, जबकि विदेशी खिलाड़ियों की कोई कमी नहीं है। और यदि इक्विटी मार्ग से विनिवेश को की संभावना को खारिज कर दिया जाता है तो विदेशी संस्थान की बाढ़ आ सकती है, जो सरकार का व्यवसाय में कोई काम नहीं है के दर्शन के तहत हमारे अच्छे से चलने वाले बैंकों को अपने नियंत्रण में लेने के लिए तैयार है। इसलिए एसबीआई व अन्य निवेशकों को इक्विटी रूट के माध्यम से अपनी हिस्सेदारी बेचने के लिए प्रेरित करना और भारतीय प्रबंधन को यस बैंक वाले चलाने देना उचित होगा। और विदेशी खरीदार भारतीय बैंकिंग क्षेत्र में मुफ्त प्रवेश के लिए कोई मूल पूंजी की एक छोटी राशि के अलावा जिसमें जिसकी हमें जरूरत नहीं है, नहीं ला रहा है। और दुनिया का कोई भी देश पिछले दरवाजे से अपनी बैंकिंग क्षेत्र में इस तरह के प्रवेश की अनुमति नहीं देता, यह भी समझना होगा। एक तो एसबीआई के बारे में याद रखिए, एसबीआई की स्थापना बात बार बार हो रही है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात कर रहा हूँ, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में देखने को मिलेगा। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1 जुलाई 1955 में हुई थी। यस बैंक के बारे में जान लीजिए, इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 2004 में हुई थी, याद रखिएगा। मुंबई महाराष्ट्र में इसका भी हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। भारत के आर्थिक विकास के बेहतर वैश्विक अनुमान। आज जब विश्व में कई विकसित एवं विकासशील देशों की अर्थव्यवस्थाओं में विभिन्न प्रकार की आर्थिक समस्याएं दिखाई दे रही, वैश्विक स्तर पर कई प्रकार की विपरीत परिस्थितियों के बीच भी भारतीय अर्थव्यवस्था विश्व में सबसे तेज गति से आगे बढ़ती अर्थव्यवस्था बनी हुई है। कई विदेशी और विदेशी एवं निवेश संस्थान भारत के सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि के संबंध में पूर्व में दिए गए अपने अनुमानों में संशोधन कर रहे हैं कि आगे आने वाले समय में भारतीय अर्थव्यवस्था में विकास की गति अधिक तेज होगी। विशेष रूप से कोरोना महामारी के पश्चात भारत ने आर्थिक विकास के क्षेत्र में तेजी तेज रफ्तार पकड़ ली है और भारत में आर्थिक क्षेत्र में सुधार कार्यक्रमों को लागू किया गया है। स्टैंडर्ड एवं पुअर नामक क्रेडिट रेटिंग संस्थान ने हाल ही में अपने एक प्रतिवेदन में बताया कि भारत कैलेंडर वर्ष 2024 में और इसके और एवं इसके बाद के वर्षों में छह दशमलव सात प्रतिशत की आर्थिक विकास दर के साथ वर्ष दो हज़ार इकतीस तक विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा तथा भारतीय अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था में योगदान वर्तमान के तीन दशमलव छह प्रतिशत से बढ़कर चार दशमलव पाँच प्रतिशत के स्तर पर पहुंच जाएगा। साथ ही भारत में प्रति व्यक्ति आय भी बढ़कर उच्च मध्यम आय समूह की श्रेणी में हो जाएगी। और भारत में सरकारी क्षेत्र के साथ ही निजी क्षेत्र भी पूंजीगत खर्चों को बढ़ाने पर ध्यान दे रहा है। इससे आगे आने वाले समय में केंद्र सरकार पर पूंजीगत खर्चों में वृद्धि करने संबंधी दबाव कम होगा और केंद्र सरकार का बजटीय घाटा अधिक तेजी से कम होगा, जिससे अंततः विदेशी निवेशक भारत में अपना निवेश बढ़ाने के लिए पर आकर्षित होगा। और इसी प्रकार विश्व बैंक एवं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भी वर्ष 2024, 25, 26 में भारत के आर्थिक विकास संबंधी अपने अनुमानों के अनुमानों को बढ़ाया है। भारत अब विश्व में आर्थिक विकास के इंजन के रूप में कार्य करता हुआ दिखाई दे रहा है। एक तो देखिए विश्व बैंक के बारे में याद रखिएगा, वर्ल्ड बैंक की बात कर रहा हूँ। जुलाई 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय संस्था वित्तीय संस्थान है, वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। आईएमएफ की बात करें तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की बात कर रहा हूँ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसकी स्थापना आप देखेंगे एक जुलाई 1944 में हुई थी। वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा। 190 मेंबर हैं इसमें आईएमएफ में। आप लोग क्या सोचते हैं, आपकी राय क्या होती है, ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। नागरिक सहभागिता से संभव नदियों की सफाई। इस समय आप देखते हैं कि नदियों की सफाई की चर्चाएं हो रही हैं, जहां भी देखिए। और एक बात और आपको बता दूं कि गंगा को देख लीजिए, नमामि गंगे सुना होगा आप लोगों ने। गंगा नदी अभी भी ज्यों की त्यों आप देखते हैं कि थोड़ा बहुत आप देखते हैं सफाई का काम हुआ, वरना आप सोचिए कि जिसे जिस नदी को सबका उद्धार करती थी, आज वो अपने उद्धार के लिए चिल्ला रही है। दिल्ली में एक बार फिर यमुना नदी में जहरीले झाग की सफेद चादर देखी जा रही है। हर साल अक्टूबर नवंबर में यमुना में इस तरह का झाग दिखाई देता है। हालांकि इस झाग को दूर करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन सवाल यह है कि हर साल यमुना में यह झाग क्यों पैदा हो जाता है? क्यों पहले से ऐसा तैयारी नहीं की जाती कि यमुना का यह झाग पैदा ना हो सके? कुछ ही दिनों में बाद छठ का त्यौहार आने वाला है, फिर क्या कारण है कि दिल्ली सरकार इस संबंध में कोई गंभीर प्रयास नहीं करती है? यह झाग काफी जहरीला और खतरनाक होता है। दरअसल दिल्ली के आसपास काफी संख्या में फैक्ट्रियां हैं और इनसे आप देखिए निकलने वाला रसायन यमुना को प्रदूषित करता है। शहर का गंदा पानी भी यमुना को प्रदूषित करता है। दरअसल नदियों के किनारे अनेक सभ्यताएं विकसित हुई हैं। नदियां जहां हमारी आस्था से जुड़ी हुई हैं, वहीं ये हमारी अनेक मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करने में भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यह दुर्भाग्यपूर्ण ही है कि आज देश की अनेक छोटी नदियां नालों में तब्दील हो चुकी हैं। इन नदियों में लगभग 30 से 35 साल पहले स्वच्छ जल बहता था, लेकिन आज इन छोटी नदियों को प्रदूषित जल समाज के लिए अभिशाप बन गया है। इन नदियों के किनारे बसे गांव में ग्रामीण कैंसर जैसी घातक बीमारियों से जूझ रहे हैं। हालात यह है कि नदियों के प्रदूषण के कारण पीने का पानी भी प्रदूषित हो गया है। केंद्रीय भूजल बोर्ड की एक रिपोर्ट में बताया गया है कि कुछ छोटी नदियों के पानी में अत्यधिक मात्रा में कॉपर, क्रोमियम और आप देखते हैं कि क्रोमियम, लोहा, जिंक और प्रतिबंधित कीटनाशक घुले हुए हैं। हालांकि यह कुछ जगहों पर धरती के अंदर काफी गहराई तक भारी तत्व अधिक मात्रा में पाए गए। प्रदूषक की भयावहता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इन नदियों के जल में पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं है। इस कारण मछलियां अन्य जलीय जीवों के जीवन पर मंडराता खतरा खतरा अंततः उसके लिए मौत का सबक बन रहा है और फलस्वरूप इन नदियों में जलीय जीवों की अस्तित्व की कोई संभावना दिखाई नहीं देती है। भारत में नदियों की गुणवत्ता निगरानी करने वाली कई केंद्र ऐसे हैं जहां नदी जल के नमूनों में lead, iron, nickel, cadmium, arsenic, chromium और कॉपर जैसी धा, भारी धातुएं मिली हैं। इसके साथ ही 117 नदियों और सहायक नदियों की गुणवत्ता की निगरानी करने वाली कई केंद्रों की जांच में जल नमूनों में दो या उससे अधिक जहरीली धातुएं पाई गई हैं। छोटी नदियों के इस प्रदूषण के लिए मुख्यतः चीनी मिल, पेपर मिल और रासायनिक उद्योग आदि जिम्मेदार हैं। इन मिलों और उद्योगों का गंदा पानी नदियों में गिरता है। इसके साथ ही अनेक गांवों, कस्बों और कुछ शहरों का गंदा पानी भी नदियों में गिरकर प्रदूषण बना रहा है। छोटा न, छोटी नदियों के प्रदूषण को कम करने के लिए कभी तक कोई बड़ा प्रयास नहीं हुआ है। कुछ लोग जरूर अपने स्तर पर नदियों को बचाने का प्रयास कर रहे हैं। विडंबना है कि नदियों के किनारे बसी आबादी में भी नदियों को साफ सुथरा रखने की कोई सुध नहीं है, बल्कि इसे प्रदूषित ही किया है। और इस प्रदूषण के कारण ही आज हैजा, पीलिया, पेचिश, टाइफाइड जैसी जल जनित बीमारियां बढ़ती जा रही हैं। आस्था का जुड़ाव यह सही है कि नदियों के साथ भारतीय समाज की आस्था जुड़ी है, लेकिन हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि अंध आस्था अनेक नई समस्याओं को जन्म देती है। अब गंगा को माता मानते हैं, लेकिन माता के साथ देखिए किस तरह का भेदभाव है। अगर नदियों के प्रति भारतीय समाज की आस्था सच्ची होती तो ना ही नदियां प्रदूषित होती और ना ही हमें नदियों की स्वच्छता के लिए सरकारी नीतियों के भरोसे रहना पड़ता। भारतीय समाज ने अपने पाप धोने के लिए नदियों में डुबकी तो लगा ली, लेकिन वह नदियों की आत्मा में डुबकी ना लगा पाया। यही कारण है कि नदियों के साथ हमारे समाज का रिश्ता स्वार्थ की भेंट चढ़ गया। नदियां हमें विभिन्न तौर तरीकों से सुख समृद्धि प्रदान करती रही हैं, लेकिन हम नदियों को वह आदर नहीं दे पाए जिनकी वे हकदार थी। भारतीय समाज ने आस्था की आड़ में नदियों पर जो कहर ढाया वह अंततः समाज के लिए ही घातक सिद्ध हुआ। अब समय आ गया है कि हमें गंभीर हम गंभीरता के साथ नदियों को बचाने के लिए प्रयास करें। इस मुद्दे पर केवल सरकार के भरोसे बैठे रहना उचित नहीं है। हमें कोशिश करनी होगी कि नदियों को साफ करने की योजना में आम आदमी की सहभागिता भी हो, आम आदमी भी इसे इसकी ओर ध्यान दें और वो भी स्वच्छ रखें। जलवायु अनुकूल खेती को बढ़ावा देने की बातें भी हो रही हैं, कृषि नवाचार की बातें हो रही हैं। तो आप देखिए, भारत में 2024 तक सबसे पहले गर्म वर्ष रहने के अनुमान के साथ अनियमित मानसून बारिश कई क्षेत्रों में बाढ़ का कारण बन रही है और फसलों पर नकारात्मक प्रभाव डाल रही है। कृषि क्षेत्र पर जलवायु परिवर्तन के प्रभाव स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे हैं। वित्त वर्ष 2024-25 के बजट में कृषि क्षेत्र को जलवायु प्रतिरोधी बनाने की जरूरत पर जोर दिया गया और एक दशमलव बावन लाख टन करोड़ का आवंटन किया गया।
और इसमें प्राकृतिक खेती, जलवायु प्रतिरोधी फसल किस्मों को प्राथमिकता दी गई। Council on energy environment and water के एक अध्ययन में सामने आया कि आंध्र प्रदेश, बिहार और उड़ीसा, राजस्थान जलवायु खतरों के प्रति सर्वाधिक संवेदनशील शीर्ष दस राज्यों में शामिल हैं। ऐसे में किसानों के स्थानीय नवाचार बजट में प्रस्तावित प्रणाली स्तर के परिवर्तनों को लाने वाला एक महत्वपूर्ण कारक तैयार करते हैं। देश भर में किसानों के साथ बातचीत में कुछ सफल कहानियां सामने आई हैं जो पूरे कृषि परिस्थिति तंत्र को प्रेरित कर सकती हैं। और आप देखते हैं ये न केवल नवाचार विस्तार देने योग्य है, बल्कि इन्होंने विभिन्न जलवायु क्षेत्रों में प्रभावशीलता जैसे विभिन्न आवश्यकताओं को पूरा करने में भी दक्षता दिखाई है। हम अपने अतीत की बुआई कर अपने भविष्य को सुरक्षित बना रहे हैं और यह बात राजस्थान में बांसवाड़ा जिले के आदिवासी क्षेत्र के एक स्वयं सहायता समूह के नेतृत्वकर्ता ने कही। जलवायु में हो रहे तेज परिवर्तन के कारण भीषण लू और अनियमित अनियमित बारिश ने से बाढ़ की घटनाएं सामने आ रही हैं। इससे बांसवाड़ा जिले के अमलीपाड़ा गांव में के, के किसानों को अभूतपूर्व चुनौतियों का सामना भी करना पड़ रहा है। उड़ीसा में खेती, पैरा खेती मिट्टी और हवा दोनों के लिए सुखद है। उड़ीसा के केंद्र में पारंपरिक कृषि प्रथाओं को पुनर्जीवित करने का एक प्रेरणादायक प्रयास जड़ें जमा रहा है। किसान तेजी से पैरा खेती का रुख कर रहे हैं, जो मानसून के बाद होने वाली खेती की पद्धति है। इसमें धान की ठूंठ को प्राकृतिक मल मल्च के रूप में उपयोग किया जाता है। यह सिंचाई या रासायनिक खाद की कम जरूरत के साथ बारिश के बाद मिट्टी में बची नमी से दाल और तिलहन की फसलें उगाने में मदद करती है। यह पद्धति न केवल नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए जर, के जरिए मृदा उर्वरता सुधारती है, बल्कि फसल अवशेष जलाने से होने वाले उत्सर्जन को भी रोकती है। इसलिए किसी पारंपरिक प्रथाओं का दस्तावेजीकरण और सत्यापन किया जाए, क्योंकि इनके सामने विलुप्त होने या विशेष रूप से उपयोग किए जाने की जोखिम भी है। और आप देखिए बुआई, आंध्र प्रदेश में मानसून से पूर्व सूखी बुआई एक नवाचार युक्त कृषि पद्धति है। यह राज्य के समुदाय प्रबंधित प्राकृतिक खेती कार्यक्रम के तहत किसानों के बीच उभर रही है। और आप देखिए इसमें मानसून बारिश शुरू होने से पहले बीज की बुआई की जाती है। इसमें जिससे मिट्टी में बची हुई नमी और शुरुआती मौसम बारिश का लाभ मिल जाता है। सी ई ई डब्ल्यू के विश्लेषण के अनुसार इस सूखी बुआई के ने अनियमित मौसमी रुझानों को लेकर फसलों की लचीलेपन में सुधार सुधार लाने, सिंचाई पर निर्भरता घटाने, इनपुट लागत बढ़ाने में आशाजनक परिणाम दिखाए हैं। जो जमीनी स्तर पर आप देखते हैं सतत खेती और जलवायु अनुकूल अनुकूलन के प्रयासों में योगदान देता है। इससे कृषि पद्धति को एक कार्यक्रम के साथ जोड़कर विस्तार दिया गया, जो कि नवाचार को नीतिगत रूपरेखा में शामिल करने का स्पष्ट लाभ दिखाता है। बिहार में एलपीजी एलपीजी के लिए वर्मी कंपोस्टिंग का उपयोग किया जा रहा है। बिहार के मधुबनी जिले में वर्मी कंपोस्टिंग से जुड़ा एक नया मॉडल सुखेत गांव में कृषि से क्षेत्र में बदलाव ला रहा है। इसके तहत जो किसान वर्मी कंपोस्टिंग यूनिट को 1200 किलो गोबर और किसी अवशेष देते हैं, उन्हें मुफ्त में एलपीजी सिलेंडर की रिफिल मिलती है। इससे ईंधन के लिए लकड़ी पर उनकी निर्भरता और कार्बन उत्सर्जन में कमी आती है। इसके अलावा वर्मी कंपोस्ट की सूक्ष्म शैवाल वृद्धि और मछली उत्पादन को बढ़ाने की क्षमता को देखते हुए मछली पालन फार्म बहुत अधिक महत्व देते हैं। नीति निर्माताओं को किसानों की मांग वाले ऐसे संभावित अवसरों को चिन्हित करना चाहिए ताकि आजीविका, पर्यावरण और पोषण से संबंधित सभी लक्ष्यों के बीच तालमेल सुनिश्चित किया जा सके। राजस्थान, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, बिहार की ये उभरती हुई कृषि पद्धतियां बताती हैं कि जलवायु परिवर्तन के लिए कृषि क्षेत्र को लचीला बनाने के लिए सं, के लिए संदर्भों के अनुकूल समाधान कितने महत्वपूर्ण हैं। पारंपरिक ज्ञान को आधुनिक तकनीक को जोड़ने वाले इन नवाचार यह भी दिखाते हैं कि किसान कैसे चरम मौसम की घटनाओं के बावजूद जल संसाधनों का सतत प्रबंधन कर सकते हैं, मृदा स्वास्थ्य सुधार सकते हैं और आजीविका को सुरक्षित बना सकते हैं। अब समय आ गया है कि इन पद्धतियों को व्यापक नीतिगत समर्थन, व्यवहार, वित्तीय समाधान उपलब्ध कराए जाएं। अच्छे आर्टिकल लिखा जाता है। अब देखिए किसानों की क्या समस्याएं हैं, क्या उदाहरण पेश किए जा सकते हैं, कहाँ कहाँ सुधार होने की बातें हो रही हैं। एक सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा। ये जो उदाहरण हैं जलवायु अनुकूल खेती के, इनके भी आप लोग बता सकते हैं सुझाव के रूप में। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आज के संपादकीय पाठ की कहानी खत्म होती है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। अब आपका कोई सवाल हो, सुझाव हो तो बता सकते हैं। धन्यवाद।